Hello and welcome everyone, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ias Point में। गाइस, मैं आशा करती हूँ आप सभी लोग काफ़ी अच्छे होंगे और आप सभी की स्टडी भी काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। तो गाइस, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, हमारे इलेवेंथ लेसन कंप्लीट हो चुके हैं NCERT के और आज हम डिस्कस करने वाले हैं लेसन नंबर ट्वेल्थ के बारे में। और हमारे लेसन का नेम है, जैसे कि आप सभी लोग देख पा रहे हैं, विद्युत तथा परिपथ। इसके बारे में हम अच्छे से जानेंगे। मे बी आप लोगों के लेवल लेसन एकदम कंप्लीट हो चुके हैं। टॉपिक वाइज कोई भी डाउट है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में जरूर क्लियर करें। गाइस, टॉपिक स्टार्ट करने से पहले, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि आखिर इस चैप्टर में हमें कौन-कौन सी बातें बताई जाने वाली हैं। तो गाइस, इस चैप्टर में आपको विद्युत से संबंधित तथा परिपथ से संबंधित बातें बताई गई हैं। विद्युत क्या होता है, विद्युत का कैसे उत्सर्जन होता है, विद्युतीय सेल क्या होती है, विद्युतीय स्विच क्या होता है, क्या होते हैं परिपथ, कुचालक पदार्थ क्या होते हैं और स्वचालक पदार्थ क्या होते हैं और वो कौन से होते हैं, विद्युतीय जो एकदम रोचक पदार्थ कहलाते हैं, कैसे विद्युत एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होता है। इन सारे टॉपिक के बारे में आज हमको इस चैप्टर के बारे में बहुत ही अच्छे से बताया गया है। आपको भी अच्छे से टॉपिक वाइज समझना है, वीडियो को आप पूरी देखें, ठीक है। चलिए गाइज, आज की वीडियो देरी ना करते हुए हम लोग स्टार्ट करते हैं। विद्युत, तो आखिर क्या होता है ये विद्युत, पहले हम विद्युत के बारे में जान लेते हैं। विद्युत एक ऊर्जा का ही रूप होता है। वायर, वायर तारों द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। उसका प्रयोग हम ऊष्मा तथा प्रकाश के लिए करते हैं। साथ ही इसका प्रयोग किसी मशीन को शक्ति देने के लिए यूज करते हैं। विद्युत एक प्रकार की ऊर्जा है, एनर्जी है। आपको अच्छे से समझ लेना है। अब हम जान लेते हैं जो हमारा सेकंड वर्ड है वो है परिपथ। तो आखिर ये परिपथ होता क्या है? परिपथ वह मार्ग है, वह रास्ता है जिसके माध्यम से विद्युत स्थानांतरित होता है या होती है। यह फिर आप प्रवाहित होते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर तरफ, ठीक है, उसे ही हम लोग कहते हैं परिपथ। आपको अच्छे से समझ लेना है। गाइस, क्या होता है कि काफ़ी सारे उपकरणों में विद्युत के द्वारा, आ, विद्युत के द्वारा क्या होता है कि उसके द्वारा शक्ति प्रदान की जाती है। वो फिर वो उपकरण मूव करते हैं, उन्हें शक्ति मिलती है, एनर्जी मिलती है। फॉर एग्जाम्पल, जब भी हमें गर्मी लगती है तो हम स्विच ऑन करते हैं अपने घर में, ठीक है, तो फिर विद्युत के उपकरण होता है और स्विच ऑन होते ही फैन जो मूव करने लगता है, वो फैन मूव करने लगता है। फिर हमें क्या लगती है गाइस, हमें ठंडा ठंडा फील होने लगता है। जैसे ही हम स्विच ऑफ कर देते हैं तो फैन भी ऑफ हो जाता है। ये विद्युत का ही रूपांतरण है।
यह पंखा विद्युत के द्वारा ही चल रहा है। विद्युत के माध्यम से हमें प्रकाश भी मिलता है। प्रकाश जिसके माध्यम से हम देख पा रहे हैं, जिसके माध्यम से हम जिसके माध्यम के बारे में हमने लास्ट चैप्टर में भी अच्छे से पढ़ा था, इसी के माध्यम से हम देख भी पा रहे हैं। आपको ये भी अच्छे से समझ लेना है। साथ में आपको ये भी जान लेना है गाइस कि विद्युत विद्युत से हमें ऊष्मा भी मिलती है। इस्त्री का हम उपयोग करते हैं, ठीक है, उससे कपड़े भी आयरन कर सकते हैं हम। जो इस्त्री होती है उससे हम कपड़े आयरन करते हैं। विद्युत के उपकरण में से, बल्ब में से हमें रोशनी मिलती है, हीटर से हमें ऊष्मा मिलती है, फैन से हमें हवा मिलती है। विद्युत का उपयोग हम विभिन्न उपकरणों में करते हैं। आपको ये भी अच्छे से समझ लेना है। काफ़ी छोटे-छोटे पॉइंट हैं और काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं, इसीलिए आपको अच्छे से समझ लेना है। विद्युत सेल क्या होती है, अब हम इसके बारे में जानेंगे। विद्युत सेल एक ऐसा सरल उदाहरण है, एक सरल उपकरण है जिसमें विद्युत ऊर्जा रासायनिक प्रतिक्रिया से प्राप्त होती है। सामान्यतः विद्युत सेल बेल, एकदम बेल आकार धातु का बना एक उपकरण है जिसमें ऊपर की तरफ धातु का बना टोपी होता है और निचला हिस्सा, जिसका निचला हिस्सा होता है गाइस, वो धातु से समतल हिस्सा होता है। विद्युत सेल में धातु की जो टोपी होती है वो धनात्मक सिरा तथा धातु का डिस्क वाला जो हिस्सा होता है वो ऋणात्मक सिरा कहलाता है। आपको अच्छे से समझ लेना है। अब हम देखेंगे आखिर विद्युत परिपथ आखिर होता क्या है। जैसा मैंने आपको कुछ देर पहले बताया कि परिपथ वह मार्ग या वह रास्ता है जिससे विद्युत का प्रवाह होता है, वह मार्ग ही विद्युत परिपथ कहलाता है। क्या कहलाता है? विद्युत परिपथ कहलाता है। जैसे आप सभी जानते हो विद्युत परिपथ जो कैसे, उसको हम कैसे पूरा करते हैं, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक, ठीक है, सोलर से विद्युत सेल से उसका सिरा, जैसे आप जानते हैं विद्युतीय सेल, ठीक है, विद्युतीय सेल के सबसे ऊपरी जो टोपी नुमा होता है उसका पॉजिटिव एंड पॉजिटिव टर्मिनल हम उसको कह-, कहते हैं, और जो नीचे वाला जो पोर्शन होता है उसे हम नेगेटिव टर्मिनल कहते हैं। और क्या होता है गाइस, जो एक तरीके से जो नीचे वाला जो पोर्शन होता है वो नेगेटिव टर्मिनल कहलाता है। तो पॉजिटिव से जब भी तारों को जोड़ते हैं तो यह एक पूरा क्या निकलता है, तब तारों को नेगेटिव में जोड़ते हैं तो जब भी तारों को नेगेटिव में जोड़ते हैं तो वह एक पूरा परिपथ तैयार हो जाता है। परिपथ पूरा होते ही क्या होता है? ऐसा आप कहते हैं कि विद्युतीय परिपथ में उपस्थित रासायनिक पदार्थ को विद्युत में आप एक रूपांतरण हो जाता है, ठीक है? जो रूपांतरण है वो होता जा रहा है। अगर आपने उसको ऐसे ही जोड़ा हुआ है या फिर आप उसको रख दिया जाए तो विद्युत सेल में तो क्या होता है कि अगर आपने उसको ऐसे ही जोड़ा हुआ रख दिया तो विद्युत सेल में जो विद्युतीय ऊर्जा है वो ख़त्म हो जाएगी। जो स्थल है वो कुछ देर बाद कम काम करना बंद कर देगा। आपको ये भी अच्छे से समझ लेना है। तो गाइस अब हम जान लेंगे कि विद्युत परिपथ में कैसे बल्ब को फिट करना है। बल्ब जलने से पहले हमें विद्युत संपूर्ण परिपथ की आवश्यकता होती है। एक संपूर्ण परिपथ एक ऐसा मार्ग जिससे विद्युत की जो धारा है पूरी तरह से प्रवाहित होती है। बल्ब में से होकर तभी बल्ब का दीप्तमान होगा, तब बल्ब ग्लो करेगी। आप लोग पिक्चर में भी देख पा रहे हैं गाइस कि जो बल्ब है वो क्यों ग्लो कर रही है। आप ए बी सी, ठीक है, आप ए बी सी को देखें और इन तीनों में आप एकदम अंतर देखें कि जो बल्ब है फर्स्ट नंबर वाली वो क्यों ग्लो कर रही है। तो वो गाइस इसीलिए ग्लो कर रही है क्योंकि जो उसके तार वगैरह हैं वो एकदम जॉइंट हैं, कहीं से भी रास्ता उसका खुला हुआ नहीं है। आपको इस तरीके से समझना है। और जो देखिए आप सेकंड वाला देख रहे हैं तो आप देखेंगे नीचे की साइड से उसका तार जुड़ा हुआ नहीं है। तब तार जुड़ा हुआ नहीं होगा प्रॉपर तरीके से तो वो किस तरीके से बल्ब ग्लो करेगा, वो बिल्कुल भी ग्लो नहीं करेगा। आप इसमें सी वाले इसमें देख रहे हैं पिक्चर में, तो ये ऊपर की साइड से खुला हुआ है इसका रास्ता, जहाँ से इसके चारों तरफ के रास्ते बंद हैं, चारों तरफ से इसके जो तार हैं वो जॉइंट हैं, तो तब वो जो बल्ब है वो ग्लो करेगा। आपको अच्छे से समझ लेना है। परिपथ में जो तार यूज़ होते हैं वो धातुओं से बने तार यूज़ होते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, आपको अच्छे से समझ लेनी है। इसकी जगह इसकी जगह अगर हम जूट या फिर कागज़ के तारों का यूज़ करें तो बल्ब ग्लो नहीं करेगा। ये आपको अच्छे से समझ लेना है। अब हम देख लेंगे कि फ्यूज़ आखिर होता क्या है। फ्यूज़ क्या होता है अब हम ये जान लेंगे। फ्यूज़ एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग सर्किट ब्रेकर के रूप में किया जाता है। आपको अच्छे से समझ लेना है। आखिर ये सर्किट ब्रेकर क्या होता है? जैसे मैंने आपसे कहा, सर्किट परिपथ को तोड़ देने वाला यह एक उपकरण है। फ्यूज़ एक सुरक्षा उपकरण है। सुरक्षा उपकरण में फ्यूज़ का यूज़ होता है। विद्युत के परिपथ के यूज़, जो फ्यूज़ होता है उसका यूज़ होता है। जब विद्युत के प्रवाह में जब भी कोई ऊष्मा तो जब भी क्या होता है प्रवाह में, जब भी आप काफ़ी ऊष्मा एनर्जी आती है तो फ्यूज़ में जो तार होते हैं वो पिघल जाते हैं ऊष्मा से। इसीलिए उस परिपथ में जितने भी सारे आपके जो एकदम डिवाइस होती हैं, जुड़े होते हैं, तो विद्युत के तारों के परिपथ में वह खराब होने से बच जाते हैं। ये फ्यूज का वर्क होता है। यहाँ पर आप फ्यूज शब्द का अर्थ अच्छे से समझ पा रहे होंगे। फ्यूज शब्द का अर्थ है यहाँ पे बल्ब का फ्यूज होना। आई होप सारे टॉपिक आपके अच्छे से क्लियर हो चुके हैं। इसको लेके आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप उसको अच्छे से क्लियर करें। एंड गाइज आज की वीडियो हमारी यहीं पे फिनिश होती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट कीजिए। Thank you so much guys, bye bye.